Hi everyone, you are watching serialsiyapaa channel को फटाफट से सब्सक्राइब कीजिए और आप हमें फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं मज़ेदार अपडेट्स जानने के लिए। udne ki asha में आज रात आप देखेंगे कि Sachin यहाँ पर दो दिन की लंबी ट्रिप जा रहा होगा और Sayali यहाँ पर अच्छा फील नहीं कर रही होगी। वो कहेगी कि तुम दो दिन के लिए जा रहे हो मुझे अकेला छोड़कर। Sachin कहेगा कि हाँ, मैं इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि जो एक्सपेंसेस हैं वो लंबी ट्रिप में ज़्यादा मिलते हैं और हमें ऐसे सेविंग करने का मौका मिलेगा। ये दोनों एक दूसरे को अपना ख्याल रखने के लिए कहते हैं। Sachin थोड़ा सा शर्माता है Sayali के करीब आने से और वो कहता है कि तुम मुझे कॉल करना रोज़, ठीक है। और Sayali भी कहती है। Juhi यहाँ पर घर में आती है और Riya से मिलती है, लेकिन ममता डाउट है, डाउट करती है उस पर, उसकी अपेयरेंस पर। वो कहती है उससे कि तुम्हारी और मेरी फ्रेंडशिप जब से है, उसकी मॉम को देख करके वो कहती है, और ममता ने मुझे कभी नहीं देखा, तुम्हारी माँ ऐसा बोल रही थी। तभी Riya देखती है और वो ऐसे प्रिटेंड करती है कि वो कितनी एक्साइटेड है और वो उसे अपने घर में welcome करती है। ममता अपनी बेटी से पूछती है कि Riya क्या हुआ, ये कौन है, पहले तो मैंने नहीं देखा। Riya अपनी मॉम से कहती है कि ममा ये मेरी स्कूल फ्रेंड है, जब हम वसबी में रहते थे तब मेरी दोस्त बनी थी। Juhi भी यहाँ पर फेक क्लोज आती है Riya के। इन दोनों को मिलने के बाद Riya Juhi यहाँ पर कहती हैं कि चलो मैं तुम्हें लेने आई हूँ, आकाश ने मुझे एक प्लान बनाया है, वो बताया है तुम्हें बोलने के लिए। आकाश यहाँ पर अपना ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करता है Juhi के लिए कि वो कितना हेल्प कर रही है उसका प्यार को पाने के लिए। तभी Juhi आकाश से कहती है हम शादी कहाँ करेंगे। आकाश रिक्वेस्ट करता है कि हम शादी मंदिर में करेंगे जो मेरे घर के पास है। शोभा कहती है कि ठीक है, वो उसके पीछे फूल बेचती है ना, वो वाला जो मंदिर है वहाँ। Riya यहाँ पर राघव को कॉल करती है और उससे कहती है कि क्या तुम मेरे फ्रेंड की शादी में आओगे। यहाँ पर वो रिक्वेस्ट करती है कि क्या तुम थोड़े से पैसे अरेंज कर सकते हो। वो एक्साइटेड फील करती है और ओवरवेलम भी। वो कहती है कि सुनो, मैं एक काम करती हूँ, मैं ना राघव के साथ मिलकर के कुछ हेल्प करती हूँ, उससे बिना कुछ कहे मैं सब अरेंज करवा लूँगी। इधर अपने खुद के रूम में आती है और Sayali अपने हस्बैंड को Miss करती है। वो फ़ोन लेती है, उसे कॉल करती है लेकिन हेजिटेट करती है। इधर बीच रात में Sachin यहाँ पर Sayali को कॉल करता है और पूछता है क्या कर रही हो। वो दोनों एक दूसरे से पूछते हैं कि कैसे टाइम स्पेंड किया एक दूसरे के बिना। Sachin कहता है कि मुझे तेरी याद आ रही है, तेरे अच्छे खाने की। तभी Sachin यहाँ पर कहता है कि क्या मेरी बीवी यहाँ कभी कार में नहीं सो सकती? Sayali को बहुत बुरा लगता है कि उसका हस्बैंड कितना ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है पैसे कमाने के लिए और उन दोनों के लिए, क्योंकि Sachin को कमरे नहीं मिल रहे हैं, सोने के लिए उसे कार में सोना पड़ रहा है। Sachin अश्योर करता है कि मैं देखना सब कुछ ठीक कर दूंगा और तू टेंशन मत ले, मुझे गाड़ी में सोने में कोई दिक्कत नहीं है। वो कहती है कि अगर मैं तुम्हारे साथ होती ना तो मैं भी सेम तरीके से तुम्हारे साथ रात भर रहती। इधर Juhi अपने घर लौटती है। उसकी माँ पूछती है कि तू मंदिर गई थी जहाँ तूने प्रॉमिस किया था कि तू पूजा करेगी। शोभा यहाँ पर प्लान करती है कि वो भी कल मंदिर जाएगी। Juhi कहती है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि आपकी प्रॉब्लम क्या है, अगर मैं Riya की मदद कर भी दूंगी तो उसमें क्या प्रॉब्लम है। वैसे भी यहाँ पर उसकी माँ कहती है लेकिन मैं चाहती हूँ कि तेरी शादी हो जाए akash से, और ये सुनकर कि खुद Juhi भी काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ है। अब देखना होगा बेहद इंटरेस्टिंग कि जब ये लोग शादी करके घर पहुँचेंगे तब क्या होगा सबका रिएक्शन। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी मसालेदार अपडेट्स के लिए और आप फेसबुक पर हमें फॉलो कर सकते हैं लगातार शो से जुड़ी जानकारी के लिए।